अब राजधने दिल्ली में हो रही हो यह सब बहुत सारे वीडियो हैं मैं हैरान हूँ जिसमें पुलिश कर्मी दंगाईों के साथ था यह दंगाई पुलिश कर्मी लेकिन दोनों मिलकर के एक तरब के हिंसा कर रहें और सबसे बड़ी अफसोस दनक बात है कि गिरह राजय मंत पुलिश की एक बरिष्ट अरिकारी IPS DCP उनकी मौजूदगी में भारत्य जन्ता पार्टी का विधान सबाग का चुनाव हार चुका उमीदबार कपील मिस्टा चुनोटी देता है और क्या कहता है अगर आपने ये सड़के खाली नहीं कराई हम कोई शाइनबाग नहीं बनने देंगे और हम सारे राष्टे खाली कराएंगे आप समझ लीजे कि पूरे सिस्टम को एक तरब मसला सुप्रीम कूर्ट में चलना है शाइनबाग की माओं की और वो शड़क आज दो मेनी से ज़्यादा का समय बितित हो चुका है आप सको समझना पड़ेगा बापू के बताए गए अहिंसा के मार्क पर जो सत्याग्राद चल रहा है साहिनबाग की माओं का उसके आगे दिल्ली पुलिस, दिल्ली सरकार, केंदर सरकार, सासन, परसासन, उत्तरपरदेश की सरकार, लाचार और विवस्ष है और सुप्रीम कूट भी असमन्जक की इस्तिती में है इसको समझना पड़ेगा इस पूरी परकिर्या के पीछे पहले हम अगर नहीं जाएंगे इत्यास क्या है हमारे देश में दो चीज़े एक है लोकतंतर की आत्मा या अभिव्यक्ति की स्वतंतरता ना कहिने का हक जिसको साहिन बाकी माओं के साथ साथ राजधाने दिल्ली और देश के विविन रजगाओं पर भारत की माओं बैठी हुई है हम विभाजनकारी नागरता कानून के खिलाफ हैं विभाजनकारी खिलाफ हैं हम इसको वापस लिया जाना चाहिए और जो हमारे देश में देश बाशियों की नागरता चीनने के लिए प्रस्ताबिद यन्पियार और यनार सी लाया जा रहा है उसको उसकी ना होनी चाहिए तो आप सड़क पर हमारे देश की लोकतंतर की जो आत्मा है अभी विक्ति की इस वतंतरता उसकी हत्या करते हैं बंदों की नोक पर आप संख्या बल पर पत्थर बाजों को भीज़ करके और संसत के अंदर संख्या बल पर आप हमारे देश की संविधान की आत्मा धर्म निर्पेक्षता की हत्या करके बिभाजनकारी नागरता कानू लाते हैं यह दो चीज़े हैं हमारे देश में नकेवल एक तरफ सुप्रीम कोट में पूरिये कमेटी का गठन किया गिया सुप्रीम कोट तै कर रहा है कि शाहिन बाग की माएं जो बैठे नेशनल हाइवए पर 15 दिसंबर 2019 से अंडिसित कालिन जो धर्णा चला है कौनसा बापू के बता हूं कि इसको सबचना पड़ेगा कि आज की तारीक में मैं आपके माध्यम से एक बात बहुत साफ कह सकता हूं भारत का इत्यास है हमारे देश में देश की आजादी की जंग में जितनी बड़ी सस्त्र करांती 1857 में हुई थी इतनी दुबारा कभी नहीं हुई और एक पूर चेहरा उबर कर आया राष्ट पिता महात्मा गांधी का पूरा संसार में तब हिंसा का दौर था और गांधी ने कहा कोई हिंसा नहीं होगी गांधी महात्मा बुद्ध के राष्टे पर चलते हुए और अहिंसा की मारत पर चलते हुए और देश तीस बरस में आजादी हासि किया यह समझना पड़ेगा शाहिन बाग की माउं का जो धर्ना चल रहा है नकेवल धर्ना शहादत भी है चार मेहने की मासूम बच्ची कोश की सहादत के बाद भी मा दुबारा वहां धर्ने पर गई उसने एक दिन का नाका नहीं किया मैं यह बात उन लोगों के लिए कहना चाहता हूँ जो शाहिन बाग की माउं से पिरेड़ना ले करके देश की जगा जगा धर्ना दे रहें शिर्प धर्ना ही नहीं यदि आप बावाई साइफ की अध्यक्सता में बनाए गई संबिधान की हिपाजजिस से नागरी कजिकार मि पिछडी जातियों के पास रामैन काल से लेकर माहा भारत काल और उसके बाद राजा रजबाड़े बात्साहों के जमाने में नहीं थे 200 बरस तक हमारा देश गुलाम था तब भी हमारे पास नागरी कजिकार नहीं थे और तब उस सहादत के बाद उनकुरबाणियों के बार हमारे देश में देशवासियों को नागर्टा के लिए जो कानून बना बाबा साहिब के अध्यक्सता में जो संबिधान बना उसको बचाने के लिए ना रखाया उन पर गोलियां चली लेकिन सहिन बाग की माओं ने गोली बाज पर कंकर नहीं उठाया जामिया मिलिया विश्व विध्याले के बाद उर चात्र चात्रों पर गोली चले गोली लगी उन्होंने गोली बाजों पर कंकर नहीं उठाया मैं आप सबोशे आगरा करता नहीं हूँ, हमारा देश, दो रास्तों पर है, जान भूज करके संघीद परिवार्षि हिंदु और मुसल्मान का उचोला पैनना चाता है, हिंदु और मुसल्मान का मसला कता ही नहीं है। और संभीधान को Siattam तो जो संभीधान को बसाने वाले लोग हैं उन सब को साहिंद बाकी माओं की तर्ज पर जितनी मर्जी लाथियां जितनी मर्जी गोलियां ये दाखते हों ये आप समझ लिजेगा इन्होंने संसद में संख्या बलके पाग़बूते हमारे देश के संभीधान के आत्मा धर्म गोली बाजी पत्थर बाजी और आग जनी कर रहे हैं जान से मार रहे हैं। मैं आप सब लोगों से आगरा करना चाहता हूँ। कितने लोगों की हत्या करेंगे ये। ये संबीधान की आत्मा की हत्या करने के बाद, लोग तंतर की जो आत्मा की हत्या कर रहे हमारे देश में संबीधान बसाने वाले कितने लोगों की बली और कुर्बानी ये लेगी, उत्तर परदेश में हमने देखा, संबीधान को बसाने के लिए सड़क पर उत्री 19 लोगों क हत्या हो जाती है और उत्तर-पर्देश की शुबा का मुख्य मन्तरी कहता है ये लोग मौत के मुऊ में इसका मतलब ये समझ लीजेगा हमारे देश में सुप्रीम गूर्ट में बैटे ज़श्टिस दीपक घुप्तानिक ने भी कःटि उन्हों के अंहोंने क atrocities हैं सरकार ने भीवाजन-कारी कानुन बनाया हमारे देश की आत्मा जो संविधान के आत्मा धर्म निर्पेक्स्ता के हत्या करके हम इसे नाखुष है हमारे देश में जिस तरी किसी 117 करोड अबादी की नागरता छीनने के लिए पहले NPR और फिर NRC लाया जा रहा हम इसे नाखुष है मैं आपके माद्यम से बात कर बनिये 62 सीटे हैं अर्विन केजरिवाल के पास अर्विन केजरिवाल को ततकाल परस्ताव पास करना चाहिए और बताना चाहिए कि वह NRC, NPR और CEA के खिलाफ है या पक्ष में है वह शंग के विधान के साथ है या बाबा साहिब के अध्यक्सता मैं बने संविधान के साथ ह और मैं एक बात और बताना चाहता हूँ पूरे देश बर में जितनी भी विपक्स के राजनितिक पार्टियां और सरकारे हैं मैं आफ सब से गुजारिश करता हूँ आफ सब अपने अपनी विधान सबा में परस्ता पास कीजिए हम भी भाजनकारी नागरता कानुन को स्वि करते हैं मैं एक बात और कहना चाहता हूँ अगर हमारे देश की 137 करोड की आबादी की नागरता संदिक्द है तो क्यों नहीं यह सरकार इस्तीपा देकर सड़क पर आती है और पहले संदिक्द लोगों की छट्नी हो जाए और उसके बाद चुना होना चाहिए संदिक्द ल जमानत हो चुकी थी और कपिल मिस्रा की अपील पर ततकाल यह जो लाठी गोली और पत्थरबाज शुरू हुए हत्याएं हो गई दिल्ली में हेड कांस्टेबल 42 साल का युवा हेंस्त कांस्टेबल के हत्या हो गई उनका बताओ क्या दोस्ता तो बुखार में पीडित थे आप समझ रहें ना और जो बागी लोग भी मारे गए मैं एक बात फिर कहना चाहता हूं कि बहुत दुखर अफ्सोस की बात है यह रामायन काल में भी हमारे देश के नागरी का अधिकार नहीं थे देश के बड़ी जाती बदल पिछड़ी जातीयों के और महा भारत काल में भी नहीं थी चलिए महरीशी बाल में को टकायद बताया गया और महा भारत काल में एकलब्य का अंगुठा कटाया गया और जिन जाती उने तब नागरी का अधिकार नहीं कायम होने दिये थे वो आज परिशान है बाबा साइफ की अध्यक्सता में बने संभीधान का और इस दंगा कर रहे हैं उन सब इवा बालकों से बताना चाहता हूँ आपको सूचना पड़ेगा क्यों नहीं अमिसा अपने बेटे को दंगायों के बीच में भीज रहा है क्यों नहीं राजना सिंग अपने बेटे को दंगायों के बीच में भीज रहा है यह सोचने और समझने की बात है मैं बधाई देना चाहता हूं राजदाने दिल्ली के साथ सांचदों में सी एक है गौतम गंबीर जिन्होंने चुनोती दे कर कहा जो अपरादी है उसको जेल में डाला जाना चाहे चाहे वह कपली मिसरा और कोई और क्यों नहीं हो हर सतर यमेले के मूँ पर तो मुझे लगता है जैसे दही जम गयून की हिंबत नहीं पड़ रही है दोसों से ज़्यादा हमारे निगम पार्शादे को शहास नहीं कर पा रहा है पर मैं एक बाद साफ कहना चाहता हूं जिन जहां जहां भी हमारे दिश में शीये ये नार्शुर ये नप्यार के खिलाब धरना परतसन चल रहे है उन सबसे मैं आग्रह करता हूं यदि आप बाबाय साहिप के संविधान को सहिन बाकी माओं की तर्ज पर अहिंसक तरीके से बचाने और लाठी गूली का मुकाबल अहिंसक तरीके से देने का सहास नहीं करते हैं यदि आप हिंसा का बिरूद हिंसा का बदला हिंसा से करना चाहते हैं तो मैं आप से आग्रह करता हूं आप अपने अपने धरने उठाते हैं और नहीं यदि आप साहिन बाकी माओं की तर्ज पर धरना चला सकते हैं तो हम सब के साथ और मैं आपसे आग्रा करता हूं न केवल उस तरीके से बलकि आपको चोक्षी भी बरतने पड़ेगी क्योंकि ये ये नर्स और ये नपियार लाने वाली जो ताकते हैं ये निश्चित तोर पर आपके बीच में गुष्पैटियों को बिठाएंगी जिस परकार साहिन बाग में भी प्रियास किया गया है और वो गुष्पैटिया तुम्हारी तरफ से पत्थर बाजी करेंगी वो दंड कर सकत हैं उन सब लोगों से इस तरह परते एक धरने में मैं आगरह करता हूँ आपको बहुत एक्टिव तरीके से सोचना और समझना पड़ेगा और एक बात आकरी बात वो मैं ये कहना साता हूँ कि ये हिंदू और मुशलमान का मसला बिलकुल नहीं है संग परिवार के दसा क्या हो गई है पहले इनों ने कहा कि हमने ये संख्या बल हमारे साथ है देश के मद्दाता हमारे साथ है इसलिए हम विभाजनकारी नागरता कानून बना रहे हैं फिर जब इनका ससक्त विरूध वा तो इनों ने दूशरी बात कही इनोंने क्या कहा इनोंने कहा कि हम देश में मि इसको अलमारी 17 करोड़ 50 लाख भारत में जो भाजपा के कार्यकरता हैं उन समर्थक कार्यकरताओं ने CAA और NPR-NRC को जो इनका बेवाजनकारी नागरता कानू नर्देश के नागरिकों की नागरता छेनी का जो सडियंत्र है उसको खारिच कर डाला साड़े 17 करोड भारत जन्ता पार्टी का कार्यकरतन के खिलाप है और दिल्ली में भी इनके 62 लाख मत दाता है जिनमें बमुश्किल 35 लाख लोगों ने इनको बोड दिया इसलिए मैं ये भारत जन्ता पार्टी की लोग अब नंगे पन पर उतर आ गए हैं और देखिए क्या राजधाने दिल्ली में गोलियां और पत्थर बर्सा करके बापू के बताए मारक अइंसा के मारक पर सत्य ग्रहा करने वाले महिलाओं को युवाओं को बच्चों को गोलियों का सिकार बनाया जा रहा था गोली बारी पुलिश के मौजुद्गी में चाह जामिया में हुई पूलिश कर्मी दंगाईों के साथ यह दंगाई पूलिश कर्मी लेकिन दोनों मिलकर के एक तरफ के हिंसा कर रहे और सबसे बड़ी अफसोस जनक बात है कि गिरहे राजय मंत्री जिसका दैट तो है दिल्ली का उनका बयान बहुत बीतुका और बहुत बचकाना बयान था और दंगा कराने की भूमी का शुरू की थी उसके बिसे में कि रहे राजय मंत्री ने एक सब्द नहीं कहा